आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार में होने वाली एक नई सरकारी नौकरी की भर्ती के बारे में, एक नई वैकेंसी के बारे में, जिसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी डिपार्टमेंट की तरफ से रिलीज़ कर दिया गया है। ये Official website है जो कि मैंने ऑलरेडी पहले से ओपन कर रखा है। आपको इस Official website पे आना होगा और यहाँ से आके आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं, क्योंकि ऑनलाइन जो है स्टार्ट हो चुका है। आशा ट्रेनर के पोस्ट के लिए वैकेंसी जारी हुई है, जिसके लिए मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट एलिजिबल होने वाला है। आपको ऑनलाइन कैसे करना है मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ ऑनलाइन कैसे कर पाओगे। आप जैसे ही नीचे स्क्रॉल करोगे आपको राइट साइड में यहाँ पे दिख जाएगा ऑनलाइन वेब एप्लीकेशन। यहाँ पे आपको सबसे पहले शो होगा online application SHSB recruitment। यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा एंड क्लिक करके आप लॉगिन करके आसानी से ऑनलाइन कर सकते हैं। ये तो बात हो गई ऑनलाइन की। अब हम बात कर लेते हैं नोटिफिकेशन की कि कौन-कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, क्या-क्या क्वालिफिकेशन मांगा गया है, एज क्राइटेरिया क्या होने वाला है, फॉर्म फीस क्या लगने वाला है। तो डायरेक्टली हम उस Official Notification पे चलते हैं जो कि मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। ये रहा Official Notification जो कि मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ था। अगर आप भी डाउनलोड करना चाह रहे हैं तो कैसे डाउनलोड करना है ये मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं T O R of districts ASHA trainer के पोस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई है। Name of the resource pool ASHA trainer है, डिस्ट्रिक्ट आशा ट्रेनर। लोकेशन जो है आपका इंटायर बिहार है, यानी पूरे बिहार में ये वैकेंसी होने वाली है। एंड अगर नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें, नंबर टोटल नंबर नीडेड की बात करें तो 500 है। एंड होनरियम जो है टी ए एंड डी ए की बात करें तो पर डे जो है आपको उसके अकॉर्डिंग आपको मिलेगा। अगर एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पे बताया गया है कि मिनिमम एज जो है आपकी 25 साल होनी चाहिए 1/9/2020 तक। एंड मैक्सिमम एज की बात की गई है यहाँ पे मैक्सिमम एज जो है 65 साल होनी चाहिए, 65 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो अगर आपकी एज पैंसठ, 25 से 65 के बीच है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बट क्वालिफिकेशन आपको देखना होगा। एसेंशियल क्वालिफिकेशंस की बात करें तो यहाँ पे बताया गया है diploma course 2 years full time in A N M training course from a recognized ANM training institute and candidate should be registered with the Bihar Nursing Counseling with at least 2 year experience as a trainer. उसके बाद इसके अलावा अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो जीएनएम होनी चाहिए, जनरल नर्स एंड मिडवाइफरी होनी चाहिए, या बीएससी नर्सिंग होनी चाहिए, या पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग होनी चाहिए, किसी भी नर्सिंग स्कूल इंस्टीट्यूशन इंस्टीट्यूशन से होनी चाहिए by the Indian Nursing Counseling, and the candidate should be registered with the Nursing Counseling with at least 2 years of experience as a trainer. तो इस तरह की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। अगर इसके अलावा क्वालिफिकेशन, अगर ये भी क्वालिफिकेशन नहीं है तो बैचलर इन आयुर्वेदिक होनी चाहिए medicine, bachelor in Unani medicine and sir and surgery होनी चाहिए, या बैचलर इन जो है होम्योपैथिक मेडिसिन होनी चाहिए। इसके अलावा अगर ये भी क्वालिफिकेशन नहीं है तो इसके अलावा यहाँ पे बताया गया है पोस्ट ग्रेजुएशन चाहिए full time in public health या सोशल वर्क या social science with at least 2 years experience as a trainer in health programme और सोशल मोबिलाइजेशन ट्रेनिंग। उसके अलावा बताया गया है कि पोस्ट ग्रेजुएट होनी चाहिए, diploma full time in in public health, social work, at least two years of experience as a trainer in health program और सोशल मोबिलाइजेशन ट्रेनिंग। तो इस तरह का जो है क्वालिफिकेशंस मांगा गया है। अगर आपके पास इस तरह की क्वालिफिकेशंस है तभी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे, वरना आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। प्रीफर्ड बताया गया है कि यहाँ पे जो है वैसे तो मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट एलिजिबल होने वाला है, बट जो प्रीफर्ड जो दिया जाएगा, वरीयता जो दी जाएगी वो दी जाएगी फीमेल कैंडिडेट को। रिटायर्ड स्टाफ को भी वरीयता दी जाएगी। Any candidate diploma course in computer application minimum six month, अगर सिक्स मंथ आपके पास कंप्यूटर कोर्स भी है तो आपको भी वरीयता दी जाएगी। यहाँ पे कुछ और भी बात की गई है जॉब स्पेसिफिकेशंस की, आपको करना क्या होगा। Short listed candidate will be trained in T O T, only successful candidate will be allowed to impart the training. अगर आप यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाते हैं, मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ जाता है, तो आपको ट्रेनिंग के लिए भेज दिया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार सरकार की तरफ से ये वैकेंसी आई हुई है एंड यहाँ से कब से कब तक अप्लाई कर पाएंगे इसके बारे में भी हम लोग बात करने वाले हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि नंबर ऑफ पोस्ट जो है वो 500 है, जैसा कि मैंने ऑलरेडी बता दिया है पहले। उसके बाद क्वालिफिकेशंस के बारे में भी मैंने बता ही दिया है। अब हम बात कर लेते हैं कुछ इंस्ट्रक्शंस के बारे में। तो एज के बारे में भी मैंने ऑलरेडी मैंशन कर दिया है कि एज आपकी पच्चीस से पैंसठ के बीच होनी चाहिए। एंड यहाँ पे अब हम बात कर लेते हैं ऑनलाइन की कैसे आप अप्लाई कर पाओगे। लिंक जो है नीचे ऑनलाइन करने का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा Official website का, वहाँ से कब कर पाओगे, कब से कब तक कर पाओगे इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे डेट बताया गया है 25 सितंबर से स्टार्ट हो चुका है एंड यहाँ पे 31 अक्टूबर तक अप्लाई कर पाएंगे, यानी 25 से 31 अक्टूबर तक जो है आपको जो है एक महीने से ज़्यादा का टाइम दिया जाएगा अप्लाई करने का। मेधा सूची में चयनित अभ्यर्थी यदि टीओटी में उत्तीर्ण नहीं होते हैं तो वेटिंग लिस्ट वाले अभ्यर्थियों को टीओटी कराया जाएगा। अगर आपका नाम जो है मेरिट लिस्ट में आ जाता है, टीओटी में नहीं अगर आप अपीयर हो पाते हैं तो जो वेटिंग लिस्ट में है उनका टीओटी करवा दिया जाएगा। चयनित अभ्यर्थियों का टीओटी यानी ट्रेनिंग ट्रेनिंग ऑफ ट्रेनर जो है, टीओटी का फुल फॉर्म होता है ट्रेनिंग ऑफ ट्रेनर कराया जाएगा। जिला आशा प्रशिक्षकों का फाइनल चयन जो है training of training of trainer में जो है प्राप्त अंकों के आधार पर किया जाएगा। तत्पश्चात उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के जिला में प्रशिक्षण कराया जाएगा एवं शिक्षा फल जो है उनका भुगतान संबंधित जिला द्वारा एनएचएम गोल के नॉर्म्स के अनुसार किया जाएगा। विज्ञप्ति के बारे में बताया गया है रिसोर्स पूल की संख्या आवश्यकता अनुसार घटी या बढ़ सकती है। नंबर ऑफ पोस्ट जो है इसको घट घटाया भी जा सकता है, बढ़ाया भी जा सकता है, तो इस तरह से डिपेंड करता है। एंड यहाँ पे पूरी बातें बता दी गई है। एंड ये अगर ऑफिशियल नोटिफिकेशंस के बारे में और भी डिटेल्स में पढ़ना चाहे तो आप पढ़ सकते हो। एंड यहाँ पे बता दिया गया है कि सिलेक्शन प्रोसेस की आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है, किस तरह से आपका सिलेक्शन हो जाएगा, क्या क्या मार्क्स आपका जो है ऐड किया जाएगा, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं।
सबसे पहले पोस्ट के बारे में पता है, आशा ट्रेनर है, नंबर ऑफ पोस्ट 500 है, एकेडमिक क्वालिफिकेशन 50 मार्क्स, 50 मार्क्स होनी चाहिए, 0.5 for each percentage of marks in essential qualification. 25% जो है एक्सपीरियंस में काउंट होगा। वुमेन कैंडिडेट्स को जो है 10 मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेगा एंड रिटायर्ड स्टाफ को जो है वो भी 10 मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेगा। अगर आपके पास कंप्यूटर नॉलेज है, कंप्यूटर सर्टिफिकेट है तो आपको 5 मार्क्स एक्स्ट्रा दी जाएगी। ठीक है, दो या दो से अधिक अभ्यर्थियों के समान अंक प्राप्त होने की स्थिति में मेधा सूची उनके स्थान का निर्धारण उनके जन्म तिथि के आधार पर होगा। अगर दो लोग हैं, उन लोगों का सिलेक्शन हो जाता है तो उसके बाद सेम नंबर आने के बाद जो है उनके डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग जो है उनको जो है सिलेक्ट किया जाएगा। अब यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए क्या क्या रहना चाहिए आपके पास, रिसेंट फोटोग्राफ होनी चाहिए, आधार कार्ड होनी चाहिए, पैन कार्ड होनी चाहिए एंड यहाँ पे प्रूफ ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट होनी चाहिए, all education qualification, marksheet, degrees वगैरह सभी होनी चाहिए आपके पास। ठीक है, उसके बाद जो है और भी चीज़ें बताई गई है जो कि आप देख लेना। अगर इस नोटिफिकेशन को आप पढ़ना चाहते हो तो हमारा एक telegram का चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। आप चाहें तो हमारे telegram चैनल से भी ज्वाइन कर, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं या तो Official website से भी कर सकते हैं। तो इस तरह की एक वैकेंसी है, अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड हैं, अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो ज़रूर अप्लाई करें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। एंड अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की नई नई जॉब्स के अपडेट पाने के लिए। एंड इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much once again.